हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने डिस्कस किया था Vertical Circular Motion के उन केसेस को जिसके अंदर पार्टिकल एक रॉड से बंधा हुआ होता है, ना कि एक स्ट्रिंग से। ठीक है, तो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको वो सब रिजल्ट्स क्लियर होंगे। इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने अभी तक जितने भी रिजल्ट्स डिराइव किए हैं, एक तो हम उनको समराइज करने वाले हैं, प्लस उनके बेसिस पे और फर्दर क्या इंसाइट्स निकलती हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने मल्टीपल केसेस आपके लिए बनाए हैं, जिसमें यह है केस वन। केस वन के अंदर हम वो केस ले रहे हैं जिसमें एक पार्टिकल रॉड से बंधा हुआ है, ये तो गिवन है ही, और पार्टिकल को लोवेस्ट पॉइंट पर हम एक वेलोसिटी दे रहे हैं वी नॉट, और वी नॉट की value root two G L से कम है। ठीक है, तो अगर पार्टिकल की initial velocity at the lowest point root two G L से अगर कम है तो क्या होगा, ये हमको डिस्कस करना है। तो ये बात हम ऑलरेडी जानते हैं कि पार्टिकल फिर बी पॉइंट तक और डी पॉइंट तक नहीं पहुंचेगा, है ना। तो यही चीज़ हमने यहाँ पे लिखी हुई है, particle will not reach point B. ठीक है, particle will oscillate between B and D without reaching them. Particle जो है वो बी और डी के बीच में ऑसिलेट करेगा बिना इन दोनों पॉइंट्स तक पहुंचे। तो मोशन कैसा दिखाई देगा पार्टिकल का? पार्टिकल जो है उसका मोशन कुछ इस तरीके का दिखाई देगा कि पार्टिकल यहाँ तक ही पहुंचेगा, कहीं बी तक नहीं पहुंचेगा। लेट्स से ये जो पॉइंट है ये ई है, ई तक पहुंचेगा और उतना ही वो पार्टिकल लेफ्ट डायरेक्शन में भी जाएगा। ठीक है, मान लेते हैं ये पॉइंट एफ है, तो पार्टिकल इतना, लेट्स से वो अगर राइट डायरेक्शन में थीटा गया है तो लेफ्ट में भी वो थीटा ही आएगा, और ई और एफ पॉइंट पर वेलोसिटी हो जाएगी ज़ीरो, और पार्टिकल ई और एफ के बीच में ऑसिलेट करता रहेगा। बी और डी तक तो पहुंचेगा नहीं, ई और एफ के बीच में पार्टिकल ऑसिलेट करता रहेगा, और वो कितना ऊपर जाएगा वो डिपेंड करेगा कि आपने कितनी वेलोसिटी दी है पॉइंट ए पर। ठीक है, तो इस तरीके का मोशन रहेगा पार्टिकल का कि पार्टिकल जो है वो ई और एफ के बीच में ऑसिलेट करेगा और ई और एफ पर वेलोसिटी हो जाएगी ज़ीरो। टेंशन जो होगी रॉड के अंदर पूरे मोशन के दौरान, ई और एफ के बीच में जो रॉड के अंदर टेंशन होगी वो हमेशा टुवर्ड्स द ओ ही होगी and will be never zero. Part, जो पार्टिकल के ऊपर टेंशन लग रही होगी रॉड के कारण या फिर रॉड के अंदर जो टेंशन होगी वो ई और एफ के बीच में जब पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होगा तो वो कभी भी ज़ीरो नहीं होगी और हमेशा टुवर्ड्स द ओ ही होगी। ठीक है, इस टेंशन वाले पॉइंट को हम लोग और एनालाइज करेंगे आगे आने वाले केसेस के अंदर, तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। तो चलिए नेक्स्ट केस पे चलते हैं। यहाँ पे है हमारे पास में केस टू, जिसके अंदर हम लोग इनिशियल वेलोसिटी को ले रहे हैं पार्टिकल की रूट टू जी एल के बराबर। तो अगर आप पार्टिकल को पॉइंट ए पर, ये जो लोवेस्ट पॉइंट है ये है पॉइंट ए, इस पॉइंट पर अगर आप पार्टिकल को वेलोसिटी दे देते हैं रूट टू जी एल के बराबर, exactly root two G L दे देते हैं और पार्टिकल रॉड से बंधा हुआ है, तो हमको पता है कि पार्टिकल बी पॉइंट तक पहुंच जाएगा और फिर वापस से अपने पाथ को रिट्रेस करके वो डी पॉइंट तक आ जाएगा। तो हम यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि पार्टिकल फिर बी और डी के बीच में ऑसिलेट करेगा। यही चीज़ मैंने लिखी हुई है, particle will reach B and particle will oscillate between B and D. B और डी के बीच में पार्टिकल ऑसिलेट करेगा।
बी और डी एग्जैक्टली जब इन पॉइंट्स पर पहुंचेगा पार्टिकल तब टेंशन वहाँ पर हो जाएगी ज़ीरो। और बाकी के जितने भी पॉइंट्स होंगे बी और डी के बीच में, वहाँ पर जो टेंशन होगी रॉड के अंदर वो टुवर्ड्स पॉइंट ओ ही होगी। देखो इस पॉइंट को हम और एनालाइज करते हैं। अपन बी पॉइंट पर पार्टिकल का फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। तो यहाँ पर पार्टिकल है, पार्टिकल के ऊपर केवल एक डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स होगा एम जी और पार्टिकल की वेलोसिटी होगी ज़ीरो। ठीक है, अब पार्टिकल के ऊपर अगर आप बी पॉइंट पे देखो तो रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, तो इनवर्ड डायरेक्शन में भी टेंशन की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो। और क्योंकि पार्टिकल की वेलोसिटी ज़ीरो है तो पार्टिकल को किसी सेंट्रिपिटल फोर्स की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो यानी कि रॉड के अंदर जो टेंशन होगी वो होगी इस पॉइंट पर ज़ीरो। सिमिलरली डी पॉइंट पर भी टेंशन ज़ीरो होगी जब पार्टिकल डी पॉइंट पर पहुंचेगा, मतलब रॉड के अंदर टेंशन ज़ीरो होगी बी और डी पॉइंट पर। और जितने भी बी और डी के बीच में पॉइंट्स होंगे वहाँ पर जो टेंशन होगी वो हमेशा टुवर्ड्स पॉइंट ओ ही होगी। तो टेंशन यहाँ पे जो होगी टुवर्ड्स पॉइंट ओ ही होगी। यानी कि अगर अपन पार्टिकल को लेट से किसी इंटरमीडिएट पोजीशन पे कंसिडर करते हैं यहाँ पर, तो टेंशन जो आएगी वो टुवर्ड्स पॉइंट ओ ही आएगी। कई आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि मैं टुवर्ड्स पॉइंट ओ बार बार क्यों बोल रहा हूँ, टेंशन तो हमेशा टुवर्ड्स पॉइंट ओ ही होनी चाहिए, ऐसा आप में से कई लोग सोच रहे होंगे, लेकिन ये चीज़ ज़रूरी नहीं है। देखो, एक स्ट्रिंग और रॉड में यही अंतर होता है। एक स्ट्रिंग जो है वो हमेशा खींचती है, लेकिन एक रॉड धक्का भी दे सकती है। तो रॉड के कारण जो टेंशन हो सकती है वो अवे फ्रॉम द सेंटर भी हो सकती है, अवे फ्रॉम पॉइंट ओ भी हो सकती है, लेकिन स्ट्रिंग के केस में ऐसा कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। तो स्ट्रिंग और रॉड में ये भी एक अंतर है। किन केसेस के अंदर जो टेंशन होगी वो away from the point O होगी, ये हम आने वाले केसेस में देखेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट केस पे। देखिए यहाँ पे हमारे पास में नेक्स्ट केस अवेलेबल है। यहाँ पर हम पार्टिकल को वेलोसिटी दे रहे हैं under root of four G L से ज़्यादा, ठीक है। तो केस थ्री जिसके अंदर आप पार्टिकल को initial velocity root four G L से ज़्यादा दे रहे हैं, तो हमको पता है रूट फोर जी एल से आप थोड़ी भी ज़्यादा वेलोसिटी देते हो तो पार्टिकल पूरा सर्कल कंप्लीट कर लेता है। तो एग्जैक्टली यही चीज़ यहाँ पे होगी, particle will complete the circle, particle पूरा का पूरा सर्कल कंप्लीट कर लेगा। बी और डी के बीच में जब पार्टिकल मोशन कर रहा होगा इतने पोर्शन में, यानी कि लोअर हाफ में, तो जो टेंशन का डायरेक्शन होगा वो हमेशा टुवर्ड्स द पॉइंट ओ ही होगा बी और डी के बीच में, जैसा हमने पिछले केस में देखा था। लेकिन जब particle upper half of the circle में आएगा, ये बी सी डी इस वाले पार्ट के अंदर जब पार्टिकल जा रहा होगा, तो टेंशन का direction away from the, away from the centre भी हो सकता है, अवे फ्रॉम पॉइंट ओ भी हो सकता है टेंशन का डायरेक्शन। अब वो अवे फ्रॉम द पॉइंट होगा या नहीं होगा वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि पार्टिकल की जो इनिशियल वेलोसिटी आपने दी है वो रूट फोर जी एल से कितनी ज़्यादा दी है। अगर आप बहुत ज़्यादा वेलोसिटी दे दोगे तो हमेशा जो टेंशन का डायरेक्शन होगा वो टुवर्ड्स द सेंटर होगा, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा वेलोसिटी नहीं देते तो ये भी पॉसिबल है कि टेंशन का direction away from the centre आ जाए। ऐसा कैसे होगा ये हम अभी आने वाले नेक्स्ट केस के अंदर देखेंगे।
ठीक है, तो जब तक हमको exact value of velocity available नहीं होगी तब तक हम कॉन्फिडेंटली ये नहीं कह सकते कि टेंशन का डायरेक्शन टुवर्ड द सेंटर होगा या अवे फ्रॉम द सेंटर होगा। ठीक है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि बी और डी के बीच में तो हमेशा टुवर्ड्स द सेंटर ही होगा टेंशन का डायरेक्शन। ये सारी चीज़ें आपको और क्लियर होंगी नेक्स्ट केस के अंदर। तो देखिए यहाँ पे है ये केस जिसके अंदर आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि tension away from the centre कैसी दिखती है। ठीक है, तो ये केस है जब आपने पार्टिकल को इनिशियल वेलोसिटी दी है under root of four G L के बराबर पॉइंट ए पर। ठीक है, मान लीजिए आपने पार्टिकल को under root of four G L velocity दे दी एग्जैक्टली, तो हमको पता है under root of four G L पे आके क्या होगा, पार्टिकल पॉइंट सी तक पहुँच जाएगा और पॉइंट सी पर आने के बाद में पार्टिकल की वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। अब देखो पार्टिकल की वेलोसिटी अगर पॉइंट सी पे जीरो हो गई तो पार्टिकल यहीं पे आके रुक जाएगा, इक्विलिब्रियम में एस्टैब्लिश हो जाएगा। अब पार्टिकल के ऊपर ग्रेविटी का फोर्स तो लग रहा होगा नीचे की तरफ, तो टेंशन का फोर्स आना चाहिए ऊपर की तरफ, यानी कि इस पॉइंट पर रॉड इसको पार्टिकल को रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में धक्का दे रही होगी और पार्टिकल यहीं पे आके इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा, रेस्ट पे आ जाएगा पॉइंट सी पर, और टेंशन रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। तो देखिए ये वो केस है जिसमें आपको एग्जैक्टली नज़र आ रहा है कि टेंशन रेडियली आउटवर्ड कैसी दिखाई पड़ती है। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट केस है जो कि आपको पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, मैंने देखा है कि ये बात जनरली जानते हैं कि रॉड के केस में under root of four G L से ज़्यादा वेलोसिटी देंगे तो पार्टिकल सर्कल कंप्लीट कर लेगा, लेकिन टेंशन का जो डायरेक्शन होगा इसके बारे में बहुत स्टूडेंट्स को पता नहीं रहता। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको भी एनालाइज कर लिया। और ऐसा नहीं है कि पॉइंट सी पर जब पार्टिकल पहुंचेगा तभी टेंशन रेडियली आउटवर्ड होगी। जब पार्टिकल पॉइंट बी से पॉइंट सी की तरफ जा रहा होगा उसी के बीच में टेंशन रेडियली आउटवर्ड बीच में कहीं पे हो गई होगी और पॉइंट सी पे वो कंप्लीटली रेडियली आउटवर्ड ही होगी। ठीक है, और टेंशन जो है वो बी और सी के बीच में कहीं पे जीरो भी हुई होगी। पॉइंट बी पर टेंशन, टेंशन जो रही होगी वो रेडियली इनवर्ड रही होगी और बी से सी की तरफ जाने के दौरान टेंशन बीच में कहीं पे जीरो हुई होगी और फिर उसके बाद में वो रेडियली आउटवर्ड हो गई होगी। और सी पे तो हम देख ही रहे हैं कि वो रेडियली आउटवर्ड है। ठीक है, तो इसको हमने यहाँ पे समराइज कर लिया है। Particle will reach C and will stop there and tension at C will be away from O, radially outward direction में। ठीक है, और केस देखते हैं। अब अगर मान लीजिए आपने पार्टिकल को वेलोसिटी दे दी रूट टू जी एल से ज़्यादा और रूट फोर जी एल से कम, तो क्या होगा? तो हमें पता है कि पार्टिकल जो है वो पॉइंट बी को तो क्रॉस कर जाएगा लेकिन पॉइंट सी तक नहीं पहुंचेगा। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। पॉइंट बी तक पहुँच जाएगा पार्टिकल लेकिन पॉइंट सी तक नहीं पहुंचेगा। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो यही चीज़ हमने समराइज़ की हुई है पॉइंट नंबर वन में कि particle will cross B but will not reach C. ठीक है, और पार्टिकल जो है वो मान लीजिए किसी ई पॉइंट तक पहुँच जाता है, क्योंकि सी तक तो पहुँचने नहीं वाला, तो पार्टिकल किसी ई पॉइंट तक पहुंचेगा। तो ये ई पॉइंट है, ये एफ पॉइंट है, तो इन ई और एफ के बीच में पार्टिकल कंटिन्यूसली ऑसिलेट करता रहेगा। ठीक है, ई और एफ के बीच में पार्टिकल ऑसिलेट करेगा। अब टेंशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो देखो हमको ये तो पता है कि ई और एफ पर पार्टिकल की वेलोसिटी होगी जीरो, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रहा होगा एम जी का फोर्स।
ठीक है ना। और टेंशन लग रही होगी इस तरीके से रेडियली आउटवर्ड। एग्जैक्टली यही काम हो रहा होगा पॉइंट एफ पर, एम जी लग रहा होगा इधर की तरफ, टेंशन लग रही होगी रेडियली आउटवर्ड्स। आप सोचो कि अगर टेंशन भी रेडियली इनवर्ड हो जाए, एम जी भी नीचे हो, तो पार्टिकल के पास में कुछ ना कुछ acceleration in the radial direction आएगा, और क्योंकि पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो है तो रेडियल डायरेक्शन में तो कुछ एक्सेलरेशन हो नहीं सकता, इसलिए टेंशन को फिर आउटवर्ड्स डायरेक्शन में ही होना पड़ेगा, ठीक है। तो टेंशन रेडियली आउटवर्ड होगी, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। और ऐसा नहीं है कि पार्टिकल के ऊपर ही जो टेंशन है रेडियली आउटवर्ड ये एग्जैक्टली पॉइंट ई और पॉइंट एफ पर ही आएगी। पार्टिकल जैसे ही पॉइंट बी को क्रॉस करेगा और वो जब ई की तरफ जा रहा होगा तो बीच में कहीं पे टेंशन जो है पहले ज़ीरो ही होगी, पॉइंट ई पर तो बी पर तो वो रेडियली इनवर्ड रही होगी, और फिर बी से ई के बीच में कहीं पे टेंशन बीच में ज़ीरो हुई होगी, और फिर रेडियली आउटवर्ड हो गई होगी। कुछ इस तरीके का मोशन हुआ होगा। तो रेडियली इनवर्ड से रेडियली आउटवर्ड टेंशन के डायरेक्शन के चेंज होने के दौरान बीच में वो कहीं पे ज़ीरो भी हुई होगी किसी एक इंटरमीडिएट पॉइंट पर, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे इंडिकेट कर दिया है कि किसी एक इंटरमीडिएट पॉइंट पर टेंशन ज़ीरो भी हुई होगी और ई पॉइंट पर रेडियली आउटवर्ड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको लिख दिया है कि the direction of tension at E and F will be away from O. तो देखिए रॉड और स्ट्रिंग में यही अंतर है कि स्ट्रिंग जो है वो हमेशा खींचती है, लेकिन एक रॉड धक्का भी दे सकती है। तो रॉड के कारण टेंशन रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि रेडियली इनवर्ड ही आए, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है जिसके ऊपर इन जनरल मैंने देखा है स्टूडेंट्स का ध्यान नहीं रहता, तो ये हमने एक एक्स्ट्रा डिटेल इस वीडियो के अंदर ऐड की है जो कि आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैं सोच रहा हूँ कि आपको ये सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। आप इन सबको रिवाइज़ कीजिए, इन रिजल्ट्स को ध्यान रखिए, इसके ऊपर भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं जो कि हम आने वाले वीडियोस में लेंगे। Thank you.